Hello friends, welcome to my channel champ vs mech में आपका स्वागत है। मैं हूं harsh Sharma और आज हम बात करेंगे पॉइंट फंक्शन और path function के बारे में, यानी कि फंक्शन ऑफ अ सिस्टम। किसी भी सिस्टम के फंक्शंस कौन-कौन से होते हैं। तो देखिए, स-, अ, किसी भी सिस्टम के जो फंक्शंस होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, यानी कि दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? पहला होता है पॉइंट फंक्शन और दूसरा होता है path function. ठीक है ना। किसी भी सिस्टम के जो फंक्शन होते हैं दो टाइप्स के होते हैं, पॉइंट और path function. तो देखिए, पहला पॉइंट फंक्शन। पॉइंट फंक्शन क्या होता है? Point function is a property. ये क्या है? Point function is a property which do not depend on path. मतलब कि किसी भी सिस्टम की ऐसी प्रॉपर्टी जो कि पाथ पर डिपेंड ना करे। Takes, take to reach a final value, यानी कि जब वह इनिशियल स्टेट से, वह जो है इनिशियल स्टेट से और फाइनल स्टेट तक जाए, चाहे ए कर्व, ए पाथ को फॉलो करे चाहे बी पाथ को फॉलो करे, तो वो जो है किसी भी पाथ से जाए तो वो पाथ पे डिपेंड ना करे, पाथ पे डिपेंड ना करे। हमें इससे मतलब नहीं है कि वो किस पाथ से होके जा रहा है, हमें सिर्फ मतलब है तो किससे है, हमें है इनिशियल वैल्यू से और फाइनल वैल्यू से, यानी कि इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट से मतलब है, हमें पाथ से कोई मतलब नहीं रहता इसमें पॉइंट फंक्शन में, यानी कि do not depend on path. ठीक है ना। अब देखिए पॉइंट फंक्शन क्या होता है। पॉइंट फंक्शन जितनी भी हमारी थर्मोडायनामिक प्रॉपर्टीज़ हैं वो जो है थर्मोडायनामिक प्रॉपर्टीज़ वो क्या होती हैं, पॉइंट फंक्शन होती हैं। देखिए कैसे कि हमारी प्रॉपर्टीज़ को हम सिर्फ और सिर्फ जो है एक पॉइंट पर निकाल सकते हैं। ठीक है ना। हम किसी भी थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी को, ये जैसे कि हमारा पीवी डायग्राम है और यहाँ पे हम थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी को देखें तो ये सिर्फ एक पर्टिकुलर पॉइंट पर प्रेशर बताएगी, पर्टिकुलर पॉइंट पर वॉल्यूम बताएगी। दूसरा पॉइंट ले लें तो इस पॉइंट पर अलग प्रेशर होगा, इस पॉइंट पर अलग वॉल्यूम होगा। तो इस चीज़ को याद रखें कि थर्मोडायनेमिक्स प्रॉपर्टीज़ जो होती है वो एक पॉइंट पर बद निकाली जाती हैं, यानी कि एक वो एक पॉइंट फंक्शन होती हैं। Properties are shown at particular point. ठीक है ना, जो मैंने बताया अभी आपको। अब एग्जांपल देखिए, चाहे इंटेंसिव प्रॉपर्टी हो, इस चीज़ को याद रखें, चाहे प्रॉपर्टी इंटेंसिव हो चाहे प्रॉपर्टीज़ एक्सटेंसिव हो, वो होगी एक पॉइंट फंक्शन ही। इस चीज़ को याद रखें हमेशा, चाहे वो इंटेंसिव हो चाहे एक्सटेंसिव हो, वो एक पॉइंट फंक्शन होगी, आर पॉइंट फंक्शन। ओके, देखिए जैसे कि मैंने बताया आपको इसमें कि एक पॉइंट पर पर्टिकुलर प्रेशर पर्टिकुलर वॉल्यूम, दूसरे पॉइंट पर पर्टिकुलर प्रेशर पर्टिकुलर वॉल्यूम, यानी कि ये एक इनिशियल स्टेट ये, दूसरी स्टेट ये, यानी कि ये पाथ पे डिपेंड तो है नहीं, पाथ पे डिपेंड नहीं है तो इसकी एक अलग वैल्यू होगी, यानी कि एक पॉइंट पर फिक्स होगी ये। ठीक है, एग्जाम्पल प्रेशर, टेम्परेचर, मैंने बताया प्रेशर जो है इंटेंसिव है, ये भी इंटेंसिव है, वॉल्यूम एक्सटेंसिव है, एंट्रोपी एक्सटेंसिव है, इंथैल्पी इंटेंसिव है, एक्सटेंसिव है, इंटरनल एनर्जी एक्सटेंसिव है। यानी कि both properties intensive plus extensive दोनों प्रॉपर्टीज़ होती हैं, वो दोनों की दोनों किसमें आती हैं, path function, point sorry point function में आती हैं। ओके, अब देखिए कि path function क्या होता है। Path function it is depend on path, यानी कि path function depend on path which taken reach to a final value, final value. यानी कि हम किसी भी वन से पॉइंट से पॉइंट टू तक जा रहे हैं तो ये चीज़ हमारी डिपेंड करेगी कि हम किस पाथ से होके जा रहे हैं। यानी कि ये चीज़ हमारी डिपेंड करेगी कि हम किस पाथ से होके जा रहे हैं। अगर हम ए पाथ फॉलो कर रहे हैं तो हमारा पॉइंट फंक्शन के अकॉर्डिंग जो वर्क डन मिलेगा हमें, पीवी डायग्राम में क्या देता है, वर्क डन देता है, तो हमें जो वर्क डन मिलेगा कुछ अलग मिलेगा, ठीक है ना। अगर हम जो है बी कर्व, बी पाथ को फॉलो कर रहे हैं, बी पाथ को फॉलो कर रहे हैं, इस वाले पाथ को फॉलो कर रहे हैं, तो हमें वर्क डन कुछ अलग मिलेगा, यानी कि वो हमारा कुछ अलग वर्क डन देगा। तो ये चीज़ जो है हमारी किस पे डिपेंड करती है, पाथ पे डिपेंड करती है कि हमारा पाथ कौन सा है, ठीक है ना। तो ये हमारी पाथ पे डिपेंड करेगी। अब हमारा देखिए कौन कौन सी वैल्यू है वो पाथ पे डिपेंड करती है। देखिए ए पाथ पर वैल्यू कुछ अलग होगी, बी पाथ पर वैल्यू अलग होगी, यानी कि इज़ not equal to, अलग अलग होंगे, ठीक है। देखिए path function, all process are shown as a path function, यानी कि जितने भी हमारी प्रोसेसेस होती हैं, यानी कि प्रोसेस का मतलब हमें जैसे कि ये पीवी डायग्राम है, एक मिनट, ये पीवी डायग्राम है हमारा, इस पर हमारा यहाँ से हम यहाँ तक जा रहे हैं वन से टू, तो हमारा ये पाथ फॉलो कर रहा है, ठीक है ना। तो इस पाथ पर हमें कुछ वर्क डन ये मिलेगा। वर्क डन क्या होता है, area of a PV diagram, PV diagram का जो एरिया होता है वही हमारा क्या देता है, हमें वर्क डन देता है। क्या देता है, वर्क डन। तो वर्क डन हमारा कितना होगा, वर्क जो होगा एक पाथ के रूप में फॉलो करेगा, किसी एक फिक्स पॉइंट पर हम वर्क को नहीं निकाल सकते, वर्क को जो है किन्हीं दो पॉइंटों के बीच में हम शो करते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से जितनी भी प्रोसेस हैं, प्रोसेस का मतलब प्रक्रिया है, वर्क क्या एक प्रक्रिया है, तो प्रोसेसेस हैं वो हमारी क्या है, path function ही तो हैं। जैसे कि वर्क, हीट निकालते हैं हम, हीट भी एक पॉइंट पे नहीं निकाल सकते, दो पर्टिकुलर पॉइंट के बीच में हम हीट ट्रांसफ़र को निकाल सकते हैं। एक वर्ड याद रखें, एंट्रोपी जनरेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछ लेता है एग्जाम्स में कि एंट्रोपी जनरेशन एक पॉइंट फंक्शन है या path function है। तो ध्यान रखिए कि एंट्रोपी जनरेशन जो है एक path function है, बट याद रखना एंट्रोपी जनरेशन जो है एक path function है। अगर कह दे सिर्फ एंट्रोपी तो वो एक पॉइंट फंक्शन है, इस चीज़ को हमेशा याद रखें, ठीक है ना। देखिए मैंने बताया कि एक फिक्स पॉइंट पर देखें तो वो एक पॉइंट फंक्शन के रूप में होगा, सेकंड पॉइंट भी माने तो एक पॉइंट फंक्शन होगा, लेकिन ये वन से जब टू पे जाते हैं तो वो एक क्या दर्शाता है, वो एक path function को दर्शाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को नॉर्मली आपको पता होगा। देखिए वर्क हीट, वर्क और हीट इनको हम किसी एक पॉइंट पर नहीं निकाल सकते, इसके लिए एक पाथ की ज़रूरत पड़ेगी। मैंने जैसे अभी आपको बताया कि वर्क और हीट को हम एक पॉइंट पर नहीं निकाल सकते, उसके लिए हमें किसी ना किसी पाथ की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि किसी ना किसी ऐसी चीज़ की ऐसी रास्ता कह सकते हैं रास्ता, यानी कि एक ऐसे रास्ते की ज़रूरत पड़ती है जिस पर हम वर्क डन को निकाल सकें। वर्क डन क्या है? Area of a PV diagram. तो जो है उसके लिए हमें टू स्टेट्स यानी कि दो दो पॉइंट फंक्शन की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है ना, जिसे हम प्रोसेस कहते हैं, इसीलिए इसे path function भी कहते हैं। ओके, अब जैसे कि देखिए एग्जांपल ये कि हमारा पिस्टन है, आपने पिस्टन सिलेंडर देखे होंगे सिंपल आईसी इंजन में, हमारा ये पिस्टन है, ये सिलेंडर है, ठीक है ना। जब हमारा यहाँ से कंप्रेसिव फोर्स लगता है, जब हम इसको पिस्टन को अंदर की ओर दबाते हैं तो ये हमारा अंदर की ओर तभी ये हमारी गैस भरी हुई है, कंप्रेस होगी। तो देखिए पहले जो है ये मैंने थोड़ा गलत लिख दिया यहाँ पे, ये इनिशियल पोजीशन है, ये फाइनल पोजीशन है, ठीक है ना। तो जब हम इनिशियल पोजीशन पे आते हैं, इनिशियल से फाइनल पे जाते हैं, तो क्या है हमारा पहला वॉल्यूम वी वन था, दूसरा वॉल्यूम we to है, ठीक है ना। तो देखिए वॉल्यूम we one ज़्यादा है, बाद में भी वॉल्यूम कम हो रहा है, यानी कि एक जो है वॉल्यूम हमारा पहले यहाँ पे जाएगा, फिर यहाँ पे आएगा पिस्टन, फिर यहाँ पे आएगा, यानी कि धीरे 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 वॉल्यूम कम होता जा रहा है। तो देखिए वॉल्यूम जो है कम होता जाएगा, प्रेशर जो है इंक्रीज होता जाएगा, यानी कि कोई चीज़ अगर दबेगी तो उसका प्रेशर बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा उसमें, तो प्रेशर इंक्रीज हो रहा है टू तक जाने पर और वॉल्यूम जो है कम हो रहा है, ठीक है ना। तो ये चीज़ किसको दर्शा रहा है, एक पाथ को ही तो दर्शा रहा है, यानी कि एक पहले यहाँ पे था पिस्टन, यहाँ आया हमारा, जैसे कि मैं आपको कलर से दिखाऊं, पिस्टन हमारा यहाँ आया तो हमारा ये यहाँ पे चला गया, ठीक है ना। पिस्टन हमारा यहाँ आया तो ये हमारा यहाँ पे चला गया, ठीक है। और पिस्टन हमारा यहाँ पे आया तो मान लीजिए ये पिस्टन यहाँ पाथ हमारा यहाँ चला गया, फिर हमारा पिस्टन यहाँ आया तो ये पाथ हमारा यहाँ चला गया, फिर पिस्टन अगर हमारा यहाँ आ गया तो ये पाथ यहाँ चला गया। तो ये सिंपल जो आपको पता चल रहा है कि वर्क डन जो है या हीट ट्रांसफ़र या फिर एंट्रोपी जनरेशन वो किस पे डिपेंड करती है, वो एक पाथ पर डिपेंड करती है। ओके, अब देखिए कि एक पॉइंट मैं आपको बताऊं कि साइकिल क्या होता है। साइकिल सिंपल लैंग्वेज में याद रखिए कि when initial position and final position are same, यानी कि जब इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन सेम हो जाए तो उसको क्या कहते हैं, एक कंप्लीट साइकिल कहते हैं। किस तरीके से देखिए, जैसे ये पी डायग्राम है, वन टू वन से टू तक जा रहे हैं, तो देखिए वन से टू तक हम इस पाथ से गए और टू से फिर वन तक लौट आए, तो ये क्या हुआ हमारा, ये हमारा एक कंप्लीट साइकिल हो गया। यानी कि इनिशियल पोजीशन हमारी कहाँ थी, इनिशियल पोजीशन भी हमारी यहाँ थी, हमने यहाँ स्टार्ट यहाँ से यहाँ तक किया, फिर हम यहाँ से यहाँ आ गए, तो हमारी कंप्लीट साइकिल इनिशियल और फाइनल पोजीशन यही हो गई। तो यहाँ पे आके हमारी कंप्लीट साइकिल जो है कंप्लीट हो गई, तो इसलिए यहाँ पे जो वर्क डन होगा वो इतना होगा, ना कि पूरा पीवी डायग्राम का एरिया, एक साइकिल का एरिया। ओके, अब देखिए, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देख के दूसरा बताता हूँ कि देखिए ए से बी तक, वन से टू तक गए, टू से थ्री तक गए, थ्री से वन तक गए, ठीक है। तो वन से टू तक जो प्रोसेस उसने की ए की, टू से थ्री की उसने बी की, थ्री से वन की उसने सी की, ठीक है। तो देखिए वन टू और थ्री क्या है, वन क्या है, टू क्या है, थ्री क्या है, बताइए। वन टू थ्री एक सिंपल एक स्टेट्स हैं, यानी कि एक पॉइंट है, यानी कि ये क्या दर्शाएंगे, सिर्फ और सिर्फ प्रॉपर्टी को दर्शाएंगे, प्रॉपर्टी, यानी कि इस पॉइंट पर प्रॉपर्टी क्या है, इस पॉइंट पर प्रॉपर्टी क्या है, या इस पॉइंट पर प्रॉपर्टी क्या है। अब देखिए सेम वही डायग्राम है, ए बी और सी क्या दर्शाएंगे बताइए। ए बी सी जो है ये दर्शाएंगे प्रोसेस को कि हमारा कौन सा प्रोसेस हो रहा है, ठीक है ना। इस प्रोसेस में कुछ अलग वर्क डन होगा, इस प्रोसेस में कुछ अलग वर्क डन होगा, इस प्रोसेस में कुछ अलग वर्क डन होगा। तो अगर हम इन तीनों को मिला दें, A plus B plus C कर दें, यानी कि तीनों को प्रोसेस को मिला दें, तो हमारा क्या बनता है, हमारा बनता है एक साइकिल, यानी कि ऑल प्रोसेसेस आर ऐड कर दें, मतलब सभी प्रोसेस को ऐड कर दें तो हमारा क्या बन जाएगा, एक साइकिल बन जाएगा। और याद रखिए कि एक साइकिल में हमेशा इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट बराबर ही होता है, यानी कि सेम होता है, यानी कि ये हमारा इनिशियल है तो यही हमारा फाइनल होगा अगर एक कंप्लीट साइकिल हो रही है तो। Okay, thank you so much video देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। Thank you.